नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र चौधरी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Jk EduTech में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे semiconductor stock के बारे में और बेसिक रूप से दो ऐसे मल्टी बैगर शेयर्स के बारे में बात करेंगे जो सेमीकंडक्टर में यूज होने वाले केमिकल को बनाने का काम करते हैं। ये दोनों केमिकल्स की कंपनियां हैं, लेकिन केमिकल के अलावा सेमीकंडक्टर से इनका नाता है। और दोस्तों, मैं लगातार कोशिश कर रहा हूं कि artificial intelligence, semiconductor, IT sector, FMCG अलग-अलग सेक्टर्स के ऊपर वीडियो अपडेट करूं ताकि आप लॉन्ग टर्म में सब कंपनियों में इन्वेस्टमेंट करके खूब सारा रिटर्न कमा सकें। तो दोस्तों, देर किस बात की, सबसे पहले आप एनालिसिस कीजिए और एनालिसिस करने के बाद छोटी सी क्वांटिटी, मतलब थोड़ा पैसा लॉन्ग टर्म के पर्पज़ से रखिए। तो सेमीकंडक्टर का रिटर्न देखेंगे तो चौंक जाएंगे। एक ऐसी कंपनी जिसका अभी शेयर प्राइस छियानवे रुपये बीस पैसे है, लेकिन पिछले एक साल के अंदर अंदर तकरीबन 150% का रिटर्न इस कंपनी ने दोस्तों बनाकर दिया है। और ये सेमीकंडक्टर वाली कंपनी है और पिछले पाँच सालों का इस कंपनी का ग्राफ चेक करेंगे तो तकरीबन 435% के करीब में इस कंपनी ने बीते पाँच सालों के अंदर अंदर रिटर्न बनाकर अपने निवेशकों को दिया है। और दोस्तों, इस कंपनी के ऊपर मैंने कई बार वीडियो अपडेट किया है और इस कंपनी का नाम है दोस्तों MIC electronic limited, जो high end electronic and telecommunication equipment को बनाने वाली कंपनी है। टेलीकॉम सॉफ्टवेयर सेक्टर्स में इस कंपनी के प्रोडक्ट का सबसे ज़्यादा जो है यूज़ किया जाता है। 2314 करोड़ की कंपनी है, लेकिन स्टॉक भी देखेंगे अन्य सेमीकंडक्टर की तुलना में तो काफ़ी सस्ता है, लगभग उनके एक तिहाई से भी कम यहाँ पर इनका स्टॉक भी देखने को मिल रहा है। 2022 में इस कंपनी का जो सेल्स था 31 करोड़ रुपीज़ का था, जो भी करेंट ईयर में बढ़कर 58 करोड़ रुपीज़ के करीब में पहुंच चुका है। सेल्स में इजाफा। और उसके अलावा इस कंपनी के पास रिजर्व मनी के रूप में देखें तो जहां पहले 2021 में कुछ भी नहीं था, अब कंपनी के पास 78 करोड़ रुपीज़ रिजर्व अमाउंट के रूप में है और 12 करोड़ रुपीज़ इस कंपनी के ऊपर डेट है। 4.77% के करीब में एफ आई एस की होल्डिंग है और 66.46% के करीब में आ रही है। 28.77% के करीब में रिटेल निवेशकों ने इन्वेस्टमेंट करके रखा है। दोस्तों, आप चाहते हैं कि ऐसे ही सुपर मल्टी बैगर शेयर्स की एक कंप्लीट पीडीएफ फाइल आपके भी पोर्टफोलियो में हो तो जो नंबर दिख रहा है दोस्तों उस पर हाई 50 मल्टी बैगर टाइप करके व्हाट्सएप के थ्रू मैसेज कीजिए। आपको वैसे ही 50 मल्टी बैगर्स की एक कंप्लीट पीडीएफ फाइल डिटेल में प्रोवाइड कर दी जाएगी। दोस्तों, stockmarket में यदि आप काम कर रहे हैं, इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, तो अपना विजन लॉन्ग टर्म का रखिए, क्योंकि जब विजन अपना लॉन्ग टर्म का रखेंगे तो आपको प्रॉफिट भी उसी तरीके का बनेगा। शॉर्ट टर्म में दोस्तों कुछ नहीं बनने वाला है, लॉन्ग टर्म में ही बड़ा पैसा बनेगा। और ये पहले से मैं बोल रहा हूँ और आज भी बोल रहा हूँ।
तो जो पहला केमिकल स्टॉक है दोस्तों, तकरीबन चार हज़ार पाँच सौ अंठानवे रुपये के भाव पर ट्रेड कर रहा है, लेकिन पिछले एक साल का रिटर्न चेक चेक करेंगे तो 65 परसेंट के करीब में इस कंपनी ने बीते एक सालों के अंदर अंदर रिटर्न बनाकर अपने निवेशकों को दिया है। वहीं पिछले पाँच सालों का इस कंपनी का ग्राफ चेक करेंगे तो तकरीबन 540 परसेंट के करीब में इस कंपनी ने बीते पाँच सालों के अंदर अंदर रिटर्न बनाकर दिया है। और इस कंपनी का नाम है दोस्तों गुजरात फ्लोरोकेमिकल लिमिटेड, जो एक केमिकल वाली कंपनी है। आइनॉक्स ग्रुप की ये जो कंपनी है गुजरात फ्लोरोकेमिकल, बेसिक रूप से फ्लोरो स्पेशलिटी केमिकल्स और रेफ्रिजरेंट बनाने का काम करती है इंडिया में। और इसके अलावा एक company chloroform, methylene di D chloride, CTC के अलावा और भी जो केमिकल्स के अलग अलग वेरिएंट्स होते हैं, जैसे कैस्टिक सोडा हो गया, उसको एक कंपनी बनाती है। सबसे बड़ा जो इसका प्रोडक्ट है वो है दोस्तों एलपीएफ बैटरी कॉस्ट, जो बैटरी में यूज किए जाने वाला जो केमिकल्स होता है, इलेक्ट्रोलाइट्स, बाइंडर्स, कैथोड, उसको एक कंपनी बनाती है। सोलर पावर प्लांट और सोलर पैनल में जो केमिकल्स यूज़ किए जाते हैं उसको भी ये कंपनी बनाती है। यानी इस कंपनी का बिजनेस काफ़ी अच्छा है। Oil and gas, printing inks, semiconductor, chemical processing, wire and cable, automotive, agrochemical, pharmaceutical जैसे सेक्टर्स में इस कंपनी के प्रोडक्ट का यूज़ किया जाता है। अमेरिका में एक कंपनी देखेंगे तो मैक्सिको, ब्राज़ील, अर्जेंटीना, एटलांटा, यूके और रो में देखें तो साउथ अफ्रीका जैसे देशों तक इस कंपनी की पहुंच है। काफ़ी बढ़िया कंपनी है। और एक कंपनी जो है केमिकल्स के अलावा इलेक्ट्रिसिटी पाउडर बनाने का भी काम करने का यूनिट जो है मैन्युफैक्चरिंग यूनिट इंडिया में इस्टेब्लिश की हुई है। पचास हज़ार पाँच सौ बयासी करोड़ की ये कंपनी है। एक सौ अड़तालीस का पी है इस कंपनी का, थोड़ा सा महंगा है। 2022 में इस कंपनी ने तीन हज़ार नौ सौ चौवन करोड़ रुपए का जो नेट सेल जनरेट किया था, अभी करेंट ईयर में बढ़कर चार हज़ार दो सौ अड़तालीस करोड़ रुपए के करीब में पहुंच चुका है। दो हज़ार, सितंबर 2024 तक का डेटा चेक करें तो 62.58 परसेंट के करीब में प्रमोटर की होल्डिंग है, 4.88 परसेंट के करीब में एफ की होल्डिंग है, 9.58 परसेंट के करीब में म्यूचुअल फंड्स ने इन्वेस्टमेंट करके रखा है गुजरात फ्लोरो केमिकल लिमिटेड में। जो अगला स्टॉक है दोस्तों, ये तो अभी उड़ान भरने की तैयारी बना रहा है और अभी सोलह सौ साठ रुपये के करीब में stockmarket में ट्रेड कर रहा है। पिछले एक साल का इस कंपनी का ग्राफ चेक करेंगे तो 34 परसेंट का रिटर्न आपको देखने को मिलेगा। काफ़ी अच्छी कंपनी है दोस्तों। और इस कंपनी का नाम है दोस्तों ए एम आई ऑर्गेनिक्स लिमिटेड, जो इंडिया की लीडिंग कंपनी है, स्पेशलिटी केमिकल बनाने के लिए इंडिया में जानी जाती है। इसके अलावा एक्टिव फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट को भी ये कंपनी बनाती है। छः हज़ार सात सौ।
इक्यासी करोड़ की ये कंपनी है। स्टॉक भी इस कंपनी का चेक करेंगे तो 106 के करीब देखने को मिलेगा। 2022 में इस कंपनी ने 520 करोड़ रुपए का यूनिट सेल जनरेट किया था, वो भी करेंट ईयर में बढ़कर 740 करोड़ रुपए के करीब में पहुंच चुका है। 35.98% के करीब में प्रमोटर्स की होल्डिंग है, 12.93% के करीब में एफआईएस की होल्डिंग है और म्यूचुअल फंड्स ने 14.81% के करीब में इन्वेस्टमेंट करके रखा है। तो सेमीकंडक्टर्स रिलेटेड इस कंपनी का बिजनेस मॉडल जो है काफ़ी अच्छा है, बढ़िया है और कंपनी का बैलेंस शीट भी आपको ठीक ठाक देखने को मिल रहा है। तो A M I organic limited, Gujarat fluorochemical limited, ये दो ऐसे केमिकल सेक्टर्स के स्टॉक्स हैं जो इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग में यूज़ किए जाने वाले केमिकल्स की सप्लाई करते हैं इंडिया में। और दोस्तों अभी इन कंपनियों की शुरुआत अभी और लंबा जर्नी है, इसमें और भी ज़्यादा रिटर्न आपको देखने को मिलेगा, लेकिन इसके लिए आपको रिसर्च करनी पड़ेगी। मैं बार-बार आपको मोटिवेट करता हूं हर एक वीडियो में कि आप रिसर्च पर फोकस कीजिए, अधिक से अधिक रिसर्च कीजिए, डेटा को एनालिस कीजिए, कंपनी की बैलेंस शीट को पढ़िए, कंपनी के क्या एडवांटेज है, कंपनी की क्या डिसएडवांटेज है, कंपनी के प्रोडक्ट कौन कौन से हैं, जो प्रोडक्ट कंपनी बना रही है क्या वैसे प्रोडक्ट और भी मार्केट में लोग बना रहे हैं या नहीं। लेकिन होता क्या है, जैसे ही आप रिसर्च करते हैं, थोड़ी सी क्वांटिटी डालते हैं, फिर मार्केट में किसी एक्सटर्नल या इंटरनल रीजन की वजह से मार्केट क्रैश हो जाता है, फिर वहाँ पर सारा आपने जो रिसर्च किया है पानी हो जाता है और सोचते हैं कि यार बेकार है, शेयर बाज़ार बेकार है, इसमें मुझे आना ही नहीं चाहिए, मेरी गलती है। लेकिन दोस्तों ऐसा बार-बार आप सोचेंगे तो बार-बार केवल निराशा आपके हाथ लगेगी, बड़ा पैसा आप कभी नहीं बना पाएंगे। बड़ा पैसा हमेशा जो है गिरावट में बनता है। अभी बीच में जब गिरावट हो रही थी तो सभी लोग सोच रहे थे कि मार्केट और जाएगा नीचे और जाएगा, लेकिन जिन लोगों ने थोड़ी-थोड़ी क्वांटिटी ऐड करके शुरू की, आज फुल पोर्टफोलियो उनका हरा भरा है। दोस्तों आप चाहते हैं कि ऐसे ही वीडियो आप तक मिलता रहे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोग का धन्यवाद।